आदर डियं दर्शक या आरूले नेपाल का महन बैक्तित्तों हरूको बारे माँ जीवनी प्रस्तुत गर्नको लागे हामीलाई गर्ण भाइको अनरोद लाई मद्यनाजर राखे रह हामीले एस भेडियो माँ नेपालका एक महन बैक्तित्तों इतिहांस शीरो मली बावुराम आचारेको बारेमा यो भीडियो बनावन गई रहेगा छों। मला विश्वास च यो भीडियो यहारूलाई निकेने रूजी करू लागने छों। आँदा दीन हरू मा पनी एसता बैक्तित्तु हरू को नेपाल रह नेपाली हरू को लागी महान काम गरने बैक्तित्तु हरू को बारेमा जीबनी हरू प्रस्तुत गरी नहीं रहने साउ। नेपाल मां बिदेशी हरू आउं थे नेपाल को इतिहांस को अध्येन गर्थे रहो उन्हेरू रूची रश्वार्थ अनुसार नेपाल को इतिहांस लेखने गर्थे और ती विदेशी हरु लिए जे लेकते हामिटते से लाई सत्य मानते हों रफ्ते से लाई बिश्वास गरते हों रफ्तेही बिश्वास को आधारमा हमने Seráど बनाने होने upon गरते हों यहां क्रिस्चियन हरु धर्म प्रचार को लागे आऊने गरते उन्हेरू तेही कीशिम को इतिहांस लेखने गर थे। उन्हेरू ठोकवा कर देही तिहांस लेखने गर थे। जसको परिणाम यहांका आदिवासीर जनजाती हरूमा एक किशिम को द्वेश को भावना रहने गर थे। लेखे को इतिहांस लेखने हामी विश्वास गर थे। रसाची ने हामी एकरका प्रती नकरात्म घ्वायर वसी रहेगा हुन थे। यदी बावुराम आचारे जस्ता ब्यक्तित्तो को जन्मर नहुन थे बने। हामी ले हामरो इतिहांस लाई शही रूपमा शही शही धंगले भुजन सकने थे नू। अरका को आखा पाटा अरका ले आपनो स्वार्त अनुसार जुन किसिम को इतिहांस शियां लेखी दिये को थे। तेही इतिहांस लाई विश्वास गर नहामी अभिशप्त होने थे। तर यो भुल्लाई बाबुरामा आचारेली तेरे इठाउमा सच्च आएगा थी। इतिहांस सीरोमडी बाबुरामा आचारेले बिदेशी हरूली लेखी दियेको इतिहांस लाई जस्ताको तेस्ते पत्यायनन। उनले आफईले अनुसंदान गर्णुपर्च भने रा अनुसंदान गरे रा आफई अनुसंदान बाट जे पत्ता लगाये तियो नहीं हामरू बास्तविक इतिहांस हो भन्ने उनको बुजायी थी। रा उनले आफईले अनुसंदान गरे रा जे जती इतियांस हरुको बारे माद हापाई त्यो हामीले पहला पड़ेकु बंदा निक्कै फरक त्यो अरु विदेशी हरुले आयर लेखी दियेकु इतियांस बंदा निक्कै फरक इतियांस देखा परे। पास्तम्मा इतियांस इरो मडी बाबुराम आचारेले हामरो बास्तमेक इतियांस लेहे गाचन। अदुइत्य प्रतिभार अनवरत साधना द्वारा नेपाली भासा सायत्यर इतियांस लाई जिवन तता दिने महान बैक्तित्त को नाम हो बाबुराम आचारिय। उनको जन्मा 1944 साल भागुन 29 कते एक मद्यमबर गिया ब्रामर परिवार मा आलको त्रिवन बिमानिस्तल छेत्रमा भय गुतियू। उनी पिता धर्मदत्तर माता शिवकुमारी का पहिलू संतान थी। हजुरबाजी पस्रीपति आचार्य बाट प्रारमणवीक सिक्ष्याान सिल का बाबुराम आचार्यली रानिपोखरी श्तीत संस्क्रितपारस बाट अध्यन अगाडी बडाये का थी। संस्क्रित पार्शला बाट हाई स्कूल इस्तर्य सिक्ष्या पुरा गरे पची उनी उच्चे सिक्ष्या का लागी सत्र बर्षको उमेर मां बनारस गहे का थी तेहां उनले द्वी बर्ष भन्दा बड़ी अध्येन गर्ण नपाये पनी तेस छोट समय मां उनले जोतीस धर्मसास्त्र रर बैक्रोंड सास्त्र आदीमां रामरो ग्यान आर्जन गरी नेपाल फरके का थी बनारस बाट फरके बचे उनी राजगुरु कुबलय राज पंडित को निजी विद्याले मां सिक्षको रूपमां काम गर्न थाले त्या उनको भेट बजांगी राजा जय प्रिथिवी बाहदुर सिम्मस्र तेति खेरका प्रसिद्ध बिद्वान बिलेंदर केशरी अरियाल संगा भयो त्यो बेला निकेई स्वाविमानी बैक्ति को रूपमा चीनिने ती बिद्वान हरु को प्रभाब 9 बक बाबुराम आचारेमा पनी पर्न गयो ती बिद्वान बर्गको संगत ले बाबुरामा आचारेको जिवने काया पलट भयो तेई संगत को कारण ले उनी अनुसंदान सम्मंदी ग्यान गंगा को खोजी मां सक्कुरिय हुन थाले। जिबन निरभाक अनिमित्त जागिर खानु परेपनी उनको खास लक्ष भने नेपाल सम्मंदी बिवीत कुराहरु को खोजी गर्नु थियो। जागिर बाट बचेको अधिकांग्ष समय उनले एसाई छेत्र मां खर्चीने गर्द थे। नेपाल को इत्यांस प्रती आकर्षित भायपची उनी आफनु शाधनामा कती तलीन हुन थाले भने नेपाल सम्मंदी अध्येंड र अनुसंदान बायक अन्यक कुराको चासाई भायना उनलाई। एसाई ले गर्दा उन्मा चाकडी र चापलूसी गर्ने गलत प्रवितिको बिकास होना सके न भने लुगी छिपी इत्यांस को खोजी गर्ने होनाले ततकाली निसास्त को उनी माथी कुद्रिष्टी पर्न धाले। एसाई को कारण उनी जीवन मां खर्दार भन्दा माथी को पद्मा कहिले उकलान सके न। जुन समय मां बाबुराम आचारिय नेपाली इत्यांस को अनुसंदान मां लागे का थिये। उति इतिहांस प्रतिवनी आक्रसी धुदेगाई एस क्रम्मा उनली मठ मंदिर का भित्ता भित्ता चिहाई गर घर मा डोका घजगजाई गल्ली गल्ली चहारे तर दुरभाग्य एस अनुसन्दान को इने शिला पत्र ताड पत्र र पुराना कागज हरुको धमीलो र मसीनो अ प्रतिकूल असर पर्ण थाले। उन्नाइस्ते अंठान अभे साल देखी लेखपड को काम पूराई छोड़ना बाध्य भायका आचरेका दुबईयांखा दुएजार सार साल सम्मा मा पून तह बंद भाई सके का थी। आर्थिक अभाबली गर्दा उन्नले आवश्यक उपचार गराउन सम्मा पाये नन। अनेको बिन्न बाधा हरू उपस्तित भायरपनी फलको आसा नराखी प्रग्यां चक्षु को भर्मा उन्नी आपनो साधनमा निरंतर लागी ने रहे। आर्थि भुवन बाट इत्यांस स्तिरो मडिको पद्वीले विवुशित गरिये गो थियो। बाबुराम आचर्यका देजार सासाल अगाडी पुराना कभी र कभीता तुलनात्मक सुंदर कांड नामक दुई प्रसिद्ध ग्रन्थारू प्रकासित भायका थिये। उनी प्रसिद्धी र सम्मान का भोका थिये नन। प्रकासित गरेका थिये। देजार उन्तिस साल मा एस भोतिक संसार बाट बिदालिये। प्रेकिंग निउज मांत्र हैना विज्ञान, खवोल विज्ञान, इतिहांस, कथा, आत्मकथा र जिवनिका साथ ही ब्रमांड का राश्य हरू और जिवन्द्र जगत का अनेक रोचक प्रसंग हरू एस चैनल निउज भटा फटमा प्रस्तु धोने गर्शन। यस्ताई यस्ताई विडियो बोलागी हामिलाई सब्सक्राइब गर्नो हला रह नया विडियो सर्वा प्रथम हेर्ना कलागी नोटिपिकेशन प्राप्त गर्न बिल आइकन पनी दबाउनो हला कर दो बोलागी हामिलाई सब्सक्राइब प्रन प्रशन। प्रवाइ भुझा स्वारी टुझा स्वारी से स्वारी से प्रजु अजी टो जो है भूरी स्वार्ट है